मध्य प्रदेश के खरगोन जिले में एक अनोखा विवाह संपन्न हुआ है। शायद ही आपने इससे पहले ऐसी कोई शादी देखी होगी। यह विवाह इंसानों के नहीं बल्कि पशुओं के बीच कराया गया है। इस अनोखे विवाह में बैल को दूल्हा बनाया गया है तो दुल्हन गाय को बनाया है। विवाह के दौरान होने वाली सारी रस्में निभाई गई। दुल्हन को लेने आए बैल ने पूरे शहर में धूमधाम से बारात भी निकाली। हजारों लोग इस अनोखे विवाह के साक्षी बने हैं। बता दें कि खरगोन जिले के महेश्वर में यह विवाह संपन्न हुआ है। यहाँ शिव विवाह के नाम पर बैल और गौ के बीच शादी रचाई गई है। महाराष्ट्र के धुलिया जलगांव जिले से करीब 50 गांवों के भारवाड़ समाज और मालधारी समाज द्वारा हजारों की संख्या में नंदकिशोर नाम के बैल को दूल्हा बनाकर विवाह के लिए महेश्वर लाया गया। नंदिनी नाम की गौ माता को दुल्हन बनाया गया। दोनों के बीच विवाह रचाया गया। बारात लेकर आए लोगों ने दूल्हे को बैंड बाजे और डीजे के साथ धूमधाम से पूरे नगर में और गलियों में घुमाया। दूल्हा दुल्हन दोनों की उम्र 12 महीने बताई जा रही है। इस विवाह को लोगों ने शिव विवाह का नाम दिया है। लोगों का कहना है कि इस तरह का विवाह नगर में पहली बार देखा है। आपको बता दें कि नगर के प्राचीन वृद्ध कालेश्वर मंदिर में विगत 5 दिसंबर से लक्ष्मी नारायण महायज्ञ चल रहा है, जिसकी पूर्ण आहुति आज दी जाएगी। इसी महायज्ञ के दौरान यह गौ विवाह संपन्न हुआ है। विवाह के पहले मामेरा का आयोजन भी किया गया। गुजरात के श्रद्धालुओं ने गौ माता को भेंट में एक लाख ग्यारह हजार रुपये नकद और सोने का हार दिया है। विवाह के दौरान लक्ष्मी नारायण यज्ञ निरंतर चलता रहा। local18 के लिए खरगोन से दीपक पांडे की रिपोर्ट।